हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, अगर आप चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, साथ में बेल को दबाना ना भूलिएगा। और दोस्तों, आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, वीडियो को अंत तक देख के जाना, राइट, और कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। और सबसे पहले अगर आप वीडियो को देख रहे हो तो लाइक तो दबा देना और साथ में शेयर पक्का करके जाना, शेयर, ठीक है। शेयर कहाँ करोगे? फेसबुक, टेलीग्राम, ट्विटर, जहाँ कर सकते हो वहाँ शेयर पक्का करना, ठीक है। तो अभी के अभी शेयर कर दो, राइट। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो इस stock के ऊपर चर्चा कर लेते हैं। stock का नाम आपने देख ही लिया है, RRIL limited, right. ये stock ऑलमोस्ट एक साल के अंदर आपको 1300% की RETURN दे रहा है, 1300% की RETURN, राइट। ये stock 50 पैसे के आसपास ट्रेड करता था 2019 के आसपास, और अब ट्रेड कर रहा है 13 रुपये के आसपास। ये stock मैंने आपको खुद, जब ये stock 5-6 रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, 5-6 रुपये के आसपास, तो मैंने भी आपको सजेस्ट किया था कि आप बाय करके चल सकते हो और आपको 30 रुपये के तक के टारगेट दिखा सकता है, राइट। लेकिन अब इस stock में ऐसे कुछ रिवर्सल साइन नज़र आ रहे हैं, तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको थोड़ा एक बार प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए। और अगर कोई रिटेल इसको बाय करना चाहता है तो मैं उनसे बोलूँगा कि भाई अभी आप थोड़ा वेट कीजिए, stock को थोड़ा करेक्ट होने दीजिए, उसके बाद आप बाय करके चल सकते हैं, क्योंकि थोड़े बहुत संकेत अब मिलने लगे हैं प्रमोटर की तरफ से भी कि ये stock थोड़ा थोड़ा नीचे आ सकता है, ठीक है। और इस वीडियो के अंत में शेयर करूंगा कि मैं किस तरीके से stock को बाय करूंगा दोबारा से नीचे के लेवल्स में जब सपोर्ट लेगा, तो देख लेंगे इसके सपोर्ट क्या है। एंड एक स्ट्रैटेजी बताऊंगा stock के ऊपर ही कि आप किस तरीके से stock को दोबारा री एंट्री कर सकते हो और कब आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए stock में, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। तो आप वीडियो को देख के जा सकते हो अंत तक अगर आपके पास टाइम है तो। सबसे पहले आपको दिखाया था, जब मैंने आपको सजेस्ट किया था stock, तो उस समय हमने क्या बोला था, क्या हमारा प्राइस था, एक बार वो देख लो, छोटा सा 1 मिनट की क्लिप होगी। तो दोस्तों आपको स्क्रीन में देखने को मिल सकता है ये stock ये रहा, एक महीने पहले आपको अपडेट किया था, right, RRIL stock today, right. तो ये stock उस समय 6 रुपये 5.5 रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था। तो अब stock हमें ऑलमोस्ट 100% की RETURN दे रहा है। तो अगर आपने किसी ने भी stock को बाय किया है 6 रुपये 7 रुपये के आसपास, तो सबसे पहले आप अपना जो आपने कैपिटल इन्वेस्ट किए उसको आप निकाल लीजिए मतलब उसको आप प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिए, राइट। और मार्केट में जो आपके पास प्रॉफिट है उसको आप रहने दीजिए फॉर अ टारगेट ऑफ 30 रुपये, ठीक है। अगर कोई बंदा इसको दोबारा इसी प्राइस में बाय करना चाहता है 13 रुपये में, तो मैं उसको सजेस्ट करूँगा कि भाई आप थोड़ा वेट कीजिए, ठीक है, वेट इन the sense कि थोड़ा वेट कीजिए, थोड़ा करेक्ट होने दीजिए stock को, ठीक है। और किसी एक सपोर्ट के आसपास stock को बाय कीजिए। ऐसे आंखें बंद करके कहीं भी आप बाय नहीं कर सकते stock को, क्योंकि stock कभी भी रिवर्स हो सकता है, ठीक है। तो ये तो वो था हमारा कि हमने आपको क्या बोला था। ये stock आपके सामने है, देखो भाई कुछ झूठ नहीं है कि आप सोच रहे होंगे कि भैया अब बहुत सारे लोग बोलते हैं कि यार आप chart एनालिसिस करते हो तब करते हो जब हो जाता है, तो मैंने आपको पहले बताया था ये stock मल्टीबैगर होने वाला है और ये stock उसमें 6 रुपये के आसपास चल रहा था, अब देख लो 13 रुपये के आसपास चल रहा है। अगर आप चाहते हो अंदर दिखाऊं तो अंदर भी आप देख सकते हो, देख लो आप। तो दोस्तों देख सकते हो ये stock ये रहा, उसमें 6 रुपये 80 पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा था।
बेसिकली इस stock में मेरा कोई स्टॉप लॉस मुझे नज़र नहीं आ रहा है, तो मैं बोलूँगा इसमें अगर आप लगाना चाहो तो 1000 रुपये तक लगा सके छोड़ सकते हो। इसमें मेरे टारगेट थोड़े बड़े हैं, 13 से लेके 31 रुपये के टारगेट निकल के आते हैं chart के अकॉर्डिंग, ठीक है।
तो देखो दोस्तों 13 रुपये का टारगेट तो हमारा अचीव हो गया, फर्स्ट टारगेट, ठीक है। अब आप बोलोगे सर ये तो 6 रुपये 80 पैसे के आसपास आपने सजेस्ट किया, नहीं, ये stock मैंने आपको पहले 5.5 रुपये के आसपास भी सजेस्ट किया था, मैंने इसका प्रॉपर एक वीडियो नहीं बनाया था, राइट, क्योंकि हम जब stock की एनालिसिस करते हैं तो ये stock बीच में आ जाते हैं तो मैं अपना व्यू बता देता हूँ। लेकिन जब मैंने देखा कि stock हमारे प्राइस से ऊपर जा चुका है तो डेफिनेटली एक बार बनता है वीडियो बनाना, क्योंकि लोगों को तभी बिलीव आता है जब तक हम उसके ऊपर वीडियो नहीं बनाते हैं, ठीक है। तो भाई आपके सामने देखो भाई stock 13 रुपये का जो टारगेट था वो अचीव हो गया। अब 31 रुपये का टारगेट मैंने बोला है, लेकिन 31 रुपये आने में टाइम लग सकता है, क्या पता 2 साल लग जाए, क्या पता 3 साल लग जाए, क्या पता 6 महीने में आ जाए, ये कोई नहीं टाइम कर सकता। लेकिन अगर उसकी बात करूँ मैं प्रॉफिट एंड लॉस के हिसाब से, तो भाई कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस इतने अच्छे नहीं है, राइट। तो मुझे नहीं लगता कि थोड़ा टाइम लग सकता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं आ सकता, आ सकता है, लेकिन टाइम लग सकता है, लेकिन उसको थोड़ा करेक्ट होना पड़ेगा, राइट। मतलब अगर इतने ये stock 50 पैसे से आपका 13 रुपये गया है तो डेफिनेटली stock एक बार रिट्रेस करेगा, राइट। अगर आपको TRIDENT का एग्जाम्पल दूँ तो stock ने ऑल टाइम का जो लो लगाया था उसने लगाया था 1 रुपये के आसपास लगाया था लो, उसके बाद stock ऑलमोस्ट 10 रुपये 12 रुपये तक गया था, ठीक है। और उसके बाद stock दोबारा 12 रुपये से आपका 3 और 4 रुपये के आसपास आया था। तो मतलब वो एक रिट्रेसमेंट ट्रेड होता है, ठीक है। मतलब कभी भी stock एक वे में ऊपर नहीं जा सकता, उसको हमेशा नीचे आना पड़ेगा। मतलब ऊपर जाएगा, ठीक है, ऊपर जाएगा stock, फिर वो नीचे भी आएगा, ठीक है। तो ये stock का एक तरह का पैटर्न होता है। तो मुझे भी लगता है ये डेफिनेटली stock आपका, आप अगर खुद देखिए, अगर आप 1 रुपये से लेके 13 रुपये वाली चीज़ को देखते हो, उसका अगर आप 50% भी निकालते हो तो मेरे हिसाब से कम से कम stock 51 तो 50% तो करेक्ट होना चाहिए। मतलब भाई 13 रुपये से stock 7 रुपये तक तो आ सकता है आराम से। तो 7-8 रुपये के पास अगर आपको मिलता है stock तो वहाँ डेफिनेटली बाय बनता है, एक अच्छा बाय होगा, ठीक है। अब एक बार देख लेते हैं कि मुझे chart पे क्या नज़र आते हैं। दोस्तों देखिए chart में मैंने कुछ लाइन ड्रॉ कर रखी है, तो हमारा जो टारगेट थे 13 रुपये के वो तो अचीव हो गए जैसे आपको दिख रहे हैं। तो वो टारगेट मैंने कैसे निकाले थे वो भी एक बार देख लो आप। अब जो उसके नेक्स्ट रेजिस्टेंस है ये है 14.50 का एक नेक्स्ट रेजिस्टेंस का निकल के आता है 14 रुपये 50 पैसे। तो यहाँ पर एक डेफिनेटली प्रॉफिट बुकिंग देखने को आपको मिल सकती है तगड़ी वाली, ठीक है। अब आप बोलोगे सर आप ये बताओ जो आप स्ट्रेटजी की बात कर रहे थे ना वो बताओ हमें। तो मैं आपको एक स्ट्रेटजी बताता हूँ उसमें कैसे आप प्रॉफिट अपना मैक्सिमाइज कर सकते हो और कब आप एंट्री कर सकते हो, वो भी एक बार देख लो इस chart के माध्यम से, ठीक है। तो आप डेफिनेटली यहाँ पर अगर आप बाय करने की सोच रहे हो तो अभी इस stock को बाय मत करना, आप अभी वेट कीजिए, राइट, वेट कीजिए करेक्ट होने का stock को, तब आप बाय करके चल सकते हो।
दोस्तों आपको chart का पैटर्न दिखाने से पहले आपके साथ share कर देता हूँ मुझे क्या संकेत मिले थे कि stock नीचे गिर सकता है। ठीक है दोस्तों, पहले हम देखते हैं इसके फंडामेंटल एनालिसिस। दोस्तों फंडामेंटल एनालिसिस अगर आप देखोगे तो उसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखिए आप। लास्ट टाइम जब मैंने आपको बाय के लिए stock बोला था तो मैंने इसी वजह से बोला था कि आप इसको बाय करके चल सकते हो। क्यों? क्योंकि जो प्रमोटर से stock लगातार बाय कर रहे थे और जो प्रमोटर बाय कर रहे थे stock को वो कर रहे थे पब्लिक से बाय कर रहे थे। ठीक है, आप खुद देख सकते हो प्रमोटर की होल्डिंग लगातार यहाँ पर बढ़ी है, 26% से 55% तक हो गई। तो प्रमोटर लगातार ये बाय कर रहे थे पब्लिक से। लेकिन दोस्तों अगर आप देखोगे ये दिसंबर क्वार्टर के आपके होल्डिंग रिवील हो चुकी है और आपको यहाँ क्या देखने को मिल रहा है दोस्तों, ये इनकी जो होल्डिंग थी सितंबर में वो थी 55% के आसपास और दिसंबर में आते आते वो 51% हो गई। समझ पा रहे हो, मतलब ऑलमोस्ट 4% का डाउन देखा गया है। और ये 4% का डाउन जो देखा गया है ये बाय किया आपके पब्लिक ने। ठीक है, आप ये आपको दिखा देता हूँ, तो आप देख सकते हो, एक सेकेंड देख सकते हो दोस्तों, आपको दिख रहा होगा अब क्लियरली कि यहाँ पर आप इनकी डाउन हो गई, राइट, होल्डिंग। और देखो दोस्तों पब्लिक की आप देख सकते हो 44% थी और दिसंबर में आते थे 48% हो गई। तो मतलब दोस्तों क्या हुआ यहाँ पर ये हुआ दोस्तों कि पब्लिक अब प्रमोटर से माल ले रही है बड़े हायर लेवल्स में। मतलब अगर आप देखोगे chart में, अभी आपको chart में दिखाऊंगा कि उन्होंने किस प्राइस में इसको लिया होगा। तो मेरे हिसाब से उन्होंने 10 से लेकर 14 प्राइस के आसपास प्रमोटर से माल खरीदना स्टार्ट किया है। मतलब अब इसमें जो लूज हैंड आते हैं, लूज हैंड मतलब जो पब्लिक है, जनरल पब्लिक, रिटेल, अब इस stock को बाय करना स्टार्ट कर रही है। ठीक है, अब आपको बहुत सारी मार्केट में न्यूज़ आना स्टार्ट होगी कि stock में को बाय करके चलो, इस stock को ये ओवरटेक कर रहा है, इस stock में ये होने वाला है, ऐसी कुछ रूमर्स आपको देखने को मिलेगी। मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, ठीक है भाई, मैंने 6 रुपये के आसपास सजेस्ट किया था, मैं चाहूँगा कि आप अब इन अफवाहों में बिलीव मत करना, आप खुद की रिसर्च करके इसको बाय करना। ठीक है, तो भाई देखो शेयर होल्डिंग पैटर्न आपको साफ बता रहा है कि हाँ कि भाई कुछ stock में अब चलने लग गया है, मालिक अपना माल चेप रहे हैं पब्लिक को और पब्लिक प्यार से उसको खरीद रही है हायर लेवल्स में। ठीक है, अब आपको लेके चलता हूँ chart में दिखाता हूँ कि ये क्या हुआ है और कैसे हुआ है, आप chart में दिखाता हूँ आपको। तो यार दोस्तों देख सकते हो मैंने chart खोल रखा RRIL का। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर हुआ क्या है, यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे कि दो बार यहाँ पर हैंड एक्सचेंज किए गए। तो ये एक लेबल है, ठीक है, मुझे लगता है यहाँ पर पक्का शेयर होल्डिंग जो प्रमोटर है उन्होंने अपनी होल्डिंग बेची होगी और एक लेबल ये निकल के आता है। ठीक है, ये लेबल, ये लेबल और ये लेबल। तो भाई डेफिनेटली यहाँ किस एरिया में, तीनों के एरिया के आसपास प्रमोटर ने माल बेचा है और लगातार आपको अब माल बेचने में लगा है। ठीक है, अब इसमें ट्रेडिंग भी स्टार्ट हो गई है। मैं कुछ 2 या 3 दिनों से देख रहा हूँ, stock को फॉलो कर रहा हूँ, अब इसमें ट्रेडिंग भी स्टार्ट हो गई है। ठीक है, अगर ट्रेडिंग स्टार्ट हो गई है तो मतलब लोग इसमें अब बाय करना स्टार्ट कर रहे हैं। तो समझ पा रहे हो, पहले stock में कोई ट्रेडिंग नहीं चल रही थी, ये stock लगातार अपर सर्किट में था। अगर आपने AMA order place किया होता तो आपको डेफिनेटली मिल जाता, लेकिन अब stock में ट्रेडिंग हो रही है। ठीक है, तो भाई डेफिनेटली इसमें अब थोड़ा संकेत मिल रहे हैं कि stock रिवर्सल ले सकता है। अब आप रिवर्सल कैसे लेगा, आपको मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ। जब ये stock, ये जो आपको ब्लू लाइन दिख रही है, ये जो ब्लू लाइन दिख रही है, ये है 9 मूविंग एवरेज। ये 9 मूविंग एवरेज का मैंने लगा रखा, सिंपल मूविंग एवरेज, एक मूविंग एवरेज अप्लाई करा हुआ है। इसको जब ये डेली chart में इसके नीचे क्लोज कर दे एक कैंडल, आप भाई हो सके ना अपना माल पूरा का पूरा एग्जिट कर देना, एक बार तो एग्जिट कर देना पक्का। अगर ये इसके नीचे क्लोज कर देता है 9 मूविंग एवरेज के नीचे, तो ये सिंपल सी स्ट्रेटजी आप अप्लाई करो 9 मूविंग एवरेज की। बहुत सिंपल सी स्ट्रेटजी है ये सबको पता होता है, लेकिन कोई अप्लाई नहीं करता है क्योंकि कोई इसके बारे में बात ही नहीं करता है, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल सी स्ट्रेटजी है भाई, इस स्ट्रेटजी को अप्लाई कर लो stock में, डेफिनेटली बताता हूँ आपका पैसा इसमें ब्लॉक नहीं होगा। जब ये stock इसके नीचे क्लोज कर दे इस ब्लू लाइन के, आप अपना पैसा एग्जिट कर देना stock से, ठीक है। अगर आपने हायर्स लेवल में भी इसको बाई किया हो, ध्यान रख लेना, तो ये आपका स्टॉप लॉस की तरह काम करने वाला है। इसकी एक बार सेटिंग देख लो आप, अगर सेटिंग देखना चाहते हो, मैं आपको सेटिंग दिखा देता हूँ मैं क्या अप्लाई सेटिंग यूज़ करता हूँ। तो सेटिंग दोस्तों आप देख सकते हो, ये 9 मूविंग एवरेज है और एक फील्ड जो रहेगा क्लोज है। इसमें 4-5 फील्ड होती है, ओपन, हाई, ठीक है, लो, लेकिन मैं यूज़ करता हूँ क्लोजिंग बेसिस वाला। तो क्लोजिंग करना है और टाइप आपको रखना है सिंपल, ठीक है, एंड टर्न कर देना है, ठीक है। ये आपको अप्लाई करना है stock में, ठीक है। आपको समझ आ गया होगा कि मैंने क्या बताया आपको, ठीक है। अब एग्जाम्पल के तौर में आप देख सकते हो यहाँ पर ये दोबारा से इसके नीचे क्लोज करा था, ठीक है। तो यहाँ पर आप दोबारा अपना माल सेल कर सकते थे, लेकिन दोबारा से रिवर्सल हो गया, ठीक है। अब अगर रिवर्सल हुआ तो आप इसके हाई में बाई करोगे, इसके हाई में, ठीक है, इसके हाई में। तो अगर मैं बाई करता तो इसके हाई में बाई करता, ऐसे नहीं कि यहाँ ही कहीं इसको बाई कर लेता। क्यों यहाँ कहीं मैं बाई नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि यहाँ से stock नीचे रिवर्सल भी हो सकता है। अगर कोई stock ऊपर जा रहा है, बढ़ रहा है, तो वो नीचे भी गिर सकता है। आपको दोनों तरीकों को सोचना है, ठीक है। आपको प्रॉफिट तो देखना ही देखना है, नहीं आपको सबसे पहले लॉस देखना कि आपको लॉस कितना हो रहा है उस ट्रेड में या उस stock में, ठीक है भाई। तो ये स्ट्रेटजी फॉलो कर लो, डेफिनेटली कुछ ना कुछ हेल्प मिलेगी RRI limited stock में। तो ये था आपका मेरे हिसाब से RRIL limited stock का latest news, latest stock update, latest stock today price, जो भी आप बोल सकते हैं बोल लीजिए। तो इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। कुछ समझ आएगा तो लाइक कर देना, share कर देना और सब्सक्राइब कर देना, और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, नीचे आपको लिंक मिल जाएगा। तो मिलता हूँ आपको अपने अगले वीडियो में। Till then bye bye, thank you so much, safe trading, happy trading and peace out.